नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ विनोद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल Poultry Zone. दोस्तों आज हम बात करेंगे कि तीन हज़ार मुर्गियों का अगर हम प्राइवेट बैच डालते हैं तो हमें क्या शुरुआत हमें कहाँ से करनी होगी। तो दोस्तों मैंने कल एक पोस्ट करके बताया था कि मैंने ग्राइंडर ख़रीदा है, ख़रीदा नहीं है एक्चुअली मैं उन्हें उसको बनवाया है और उस ग्राइंडर की कैपेसिटी वगैरह के बारे में मैंने एक वीडियो पोस्ट किया है, उसको आप देख सकते हैं। तो अगर हम प्राइवेट बैच डालते हैं तो हमें शुरुआत कहाँ से करनी होती है। तो दोस्तों मैंने शुरुआत जो की है वो ये है कि ग्राइंडर तो वैसे मैंने खरीद लिया है। अब दोस्तों अभी तक जितने भी हमने वीडियो यूट्यूब पे जितने भी कमेंट मुझे मिले, मैंने भी लोगों को जानकारियाँ दी, तो अभी तक तो जितने भी फार्मर भाई हैं जो इंटीग्रेशन फार्मिंग कर रहे हैं या फिर फार्मिंग करना चाहते हैं, और मैंने भी अभी तक प्राइवेट फार्मिंग की है, किंतु अभी तक हमने ऊँट पे से बकरियां चराई है। कुल मिला के हमने कंपनी का ये कहा है कि कंपनी का फीड खराब है, कम, किसी कंपनी का ब्रीड खराब है, किसी कंपनी का मैनेजमेंट खराब है, ये सब बातें हमने की है। तो दोस्तों अब बारी है हमारे मैनेजमेंट के ऊपर, क्योंकि अब हम डाल रहे हैं प्राइवेट बैच। अब प्राइवेट बैच डाल रहे हैं तो सब कुछ हमारा रहेगा, तो हम देखते हैं कि अब हम कहाँ पर गलती करते हैं या फिर हमारे अंदर हम हमने कंपनियों से क्या सीखा है। तो चलिए दोस्तों हम देखते हैं कि अब हमारे सामने जो चुनौती है, क्योंकि अब हम शुरुआत यहाँ से कर चुके हैं, तो अब हमारे सामने चुनौती है कि हमें शुरुआत कहाँ से करना है और कौन सी कौन सी जो गलतियाँ दूसरे फार्मर जिन्होंने प्राइवेट फार्मिंग भी की और गलती नुकसान उठाए, तो हमें वो उन गलतियों से बचते हुए हमें क्या करना है। तो दोस्तों जब भी एक्चुअली होता क्या है कि जब भी फार्मर प्राइवेट बेच के ऊपर जाता है, क्योंकि कंपनियां तो जो है अपना सब कुछ बना के अपने को रेडीमेड की आदत डाल देती है, तो हमें कुछ करने की ज़रूरत नहीं, अपना हाथ मुँह कुछ नहीं जलता और सीधे हमको खाने को मिल जाता है, आ, ना ही हमें पैसे लगते हैं, बच्चे भी मर जाए तो सर फोटो खींच के भेज दो, तो ये सब चीज़ें होती है। तो अब हम प्राइवेट बेच डाल रहे हैं तो अब हमारे सामने कौन से कौन से टास्क है। तो चलिए दोस्तों हम शुरू करते हैं। चिक्स तो हमने मान लो चिक्स हमें खरीदना है, अब कहाँ से खरीदना है, इस वाले के इसके ऊपर हमें सेकंड पॉइंट पे आते हैं, किंतु पहला हमारे मन में आता है कि हम फीड कैसे बनाएंगे। फीड, अब देखिए दोस्तों मुख्य पॉइंट जो हमारा आता है फीड। अब फीड हमारे सामने ये है, हम सेल्फ से बनाएं या फिर रेडीमेड फीड लें, पहला ये हुआ। अब मान लीजिए हम पहले इस पर जा रहे हैं, हम सेल्फ पे जा रहे हैं, तो तो दोस्तों सेल्फ में अगर जा रहे हैं तो अब इसमें कंसंट्रेट अब हम खुद बनाएं या फिर ये भी सेल्फ से लें, आ, मतलब ये जैसे कंसंट्रेट हम सेल्फ बनाएं या फिर हम रेडीमेड कंसंट्रेट लें। रेडीमेड अब इसमें भी ये आता है कि अब मान लीजिए कि कंसंट्रेट, चूंकि हमारा शुरुआत है तो हमने कंसंट्रेट मान लीजिए सेल्फ से बनाया या फिर हम रेडीमेड हम ये भी ले रहे हैं। अब उसमें भी हमारे सामने एक टास्क ये है कि फाइव परसेंट पे जाएं, टेन परसेंट पे जाएं, थर्टी परसेंट पे जाएं, फोर्टी परसेंट पे जाएं, और भी मार्केट में थर्टी फाइव परसेंट भी अवेलेबल है, किंतु ये मुख्यतः जो चलने वाले कंसंट्रेट है, तो अगर इन पे जाते हैं तो इनका मतलब ये हुआ, अगर हम फाइव परसेंट पे जाएँगे थोड़ा महँगा गिरेगा हमें फीड, टेन परसेंट पे जाएँगे थोड़ा और उससे पाँच फाइव परसेंट की तुलना में सस्ता रहेगा, फिर इस पे जाएँगे तो सस्ता रहेगा और इस पे जाएँगे सस्ता रहेगा। किंतु परफॉर्मेंस किसमें अच्छा आता है वो हमें हमें देखना महत्वपूर्ण ये है कि भाई कौन से कंसंट्रेट के ऊपर हमें जो है रिजल्ट हमें अच्छा देखने को मिलेगा। तो मेरा कहने का सिर्फ सिर्फ इतना सा तात्पर्य ये है कि जितने भी फार्मर भाई जो प्राइवेट फार्मिंग करना चाहते हैं या फिर प्राइवेट फार्मिंग कर रहे हैं या फिर poultry farming के बिजनेस को अच्छे से समझते हैं, तो आप मुझे कमेंट करके बताएँ कि हमें कौन सा कंसंट्रेट रेडीमेड लेना चाहिए या फिर हमें खुद से बनाना चाहिए। दूसरा, हमें कौन सी कंपनी का लेना चाहिए और उसके बाद में हमें कौन सा कितने परसेंटेज वाला कंसंट्रेट लेना चाहिए। उसके बाद में हम फिर हमारे सामने टास्क आता है कि मक्का मक्का लें और डीओसी लें या डीओसी की जगह डीडीजीएस लें, डीडीजीएस के साथ में मक्के की जगह हमें चावल को हम क्या मक्के चावल से मक्के को रिप्लेस कर सकते हैं क्या, या फिर मक, मक्का ही हमें जो ऑलरेडी जो हम चल रहे हैं वही यूज़ करना है, या फिर डी डीओसी को हम क्या डीडीजीएस से रिप्लेस कर सकते हैं। तो ये सब चीज़ें माइंड में अभी मतलब आ रही है। तो, तो देखिए दोस्तों, अभी जो है मेरा आठ तारीख को चिक्स आने वाला है, चिक्स की बुकिंग हो चुकी है। जो आज का रेट जो खुलेगा उस रेट में चिक्स आएगा, तो मैं आपको जरूर बताऊंगा कि चिक्स इस रेट में आया है। तो ये तो मैंने आपको बता दिया। किंतु दोस्तों ये सब चीज़ें माइंड में चल रही है। तो अब हमें, क्योंकि ये तीन हज़ार मुर्गियों के मैं प्राइवेट बेच इसलिए नहीं डाल रहा हूँ कि मुझे यहाँ से बहुत सारा पैसा मैं कमा लूँगा। दोस्तों मैं इसलिए डाल रहा हूँ क्योंकि इतने दिनों का जो poultry farming का जो सभी फार्मर भाइयों से जो कनेक्ट हुआ और जिन जो एक्सपर्ट जो हैं, कुछ लोग जो मुझे गाइड करते हैं, उनके जो अगर हम गाइडेंस में मैं चाहता हूँ कि फार्म poultry farming के बिजनेस को, प्राइवेट फार्मिंग को मैं थोड़ा सा एक ग्रो मतलब एक अच्छे लेवल पे ले जाना चाहता हूँ। क्योंकि इससे पहले तक मेरा उद्देश्य ये था कि मैं poultry farming के बिजनेस में मतलब इंटीग्रेशन में एक लाख की फार्मिंग तक पहुंच जाऊं और उसके बाद में फिर लाइफ सेटल। तो दोस्तों मैं अब वो नहीं करना चाहता। मैं ये चाहता हूं कि मैं प्राइवेट फार्मिंग पे उतरूं। प्राइवेट फार्मिंग में सारे हाथ जितने भी हथकंडे हैं अपने पास में वो सारे आजमाने का समय, क्योंकि इंटीग्रेशन में आप कुछ नहीं आजमा सकते, वो सब कंपनियों के ऊपर चलना पड़ता है। तो दोस्तों मैं अब फार्मर भाइयों से एक आग्रह कर रहा हूँ, एक निवेदन कर रहा हूँ कि आप मुझे गाइड करें कि मुझे क्या करना चाहिए यहाँ से, क्योंकि अब चूंकि मैं प्राइवेट बेच का चिक्स वगैरह, चिक्स फीड प्लांट भी मैंने ले लिया, आज मेरी डीओसी और मक्का भी आ जाएगी, वो किस रेट में आई ये सब चीज़ें मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। तो दोस्तों आप मुझे गाइड करें कि मुझे अब कहाँ पे जाना चाहिए। सेल्फ का फीड अपन बना रहे हैं, रेडीमेड फीड नहीं बना रहे हैं। तो पहली गलती से हमने जो है आ, ये कर दिया, हमारी इससे अभी हमने हटा दिया, स्किप कर दिया है। अब हमारे पास में सेल्फ का है, सेल्फ में हम कंसनट्रेट सेल्फ बनाएं या फिर हम रेडीमेड लें। आप रेडीमेड लें, उसके बाद में भी हमें कौन से कंसनट्रेट के ऊपर जाना चाहिए और इसमें किस चीज़ को किससे रिप्लेस कर सकते हैं, इसके बारे में आप थोड़ा सा मुझे गाइड करके बताएं। तो दोस्तों मैं मुझे आपके कमेंट और आपके जवाब के मुझे इंतज़ार रहेगा। तो दोस्तों इसी के साथ मैं वीडियो समाप्त करना चाहूँगा। धन्यवाद।